तो गाइज़ आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप free fire advance server जो गेम है उसको इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं तो आपको कुछ इस तरह से एरर दिखा देता है, there was a problem parsing the package. इस पर मैंने पहले वीडियो बना रखी है। वैसे तो यहाँ पर बहुत सारी गेम्स हैं जिनको इंस्टॉल करने में प्रॉब्लम आ जाती है, पर्सिंग दी पैकेज की प्रॉब्लम आज आ ही जाती है। अगर आपको free fire advance जो है उसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, इंस्टॉल नहीं हो पा रही है आपके मोबाइल के अंदर, तो उसका सोल्यूशन मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो उसका सोल्यूशन क्या है वो मैं प्रॉपर आपको बताऊंगा, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कई बार करते क्या है, आप जो है किसी क्रोम ब्राउजर है उसको download करने का ट्राई करते हैं किसी वेबसाइट्स के थ्रू, तो यहाँ पर आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो आपको करना क्या है, कई बार जो है यहाँ पर वायरस वगैरह हो जाता है, जो आपकी कई लिंक्स होते हैं, कई वेबसाइट्स वगैरह जिनसे आप download करते हैं, तो वहाँ पर जो है कई तरह के प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो आपको करना क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जान लीजिए, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है और यहाँ पर चेक कर लेना है। अबाउट फ़ोन में आने के बाद आपकी स्टोरेज चेक करनी है कि स्टोरेज आपके मोबाइल में कितनी है। अगर आपके मोबाइल में स्टोरेज खाली नहीं होगी, कम से कम पाँच जी बी तो खाली रखनी ही है आपको, ठीक है, पाँच जी बी खाली रखिए। वैसे तो आप जो है कम भी रख सकते हैं, तीन से दो तीन जी बी भी रख सकते हैं, पर कम से कम पाँच जी बी खाली रखिए। स्टोरेज खाली करने के बाद जो आपकी गेम इंस्टॉल हो जाएगी, पर्सिंग दी पैकेज का जो एरर था वो नहीं आएगा। वैसे तो एक जी बी या डेढ़ जी बी भी बहुत होती है, बट मैं ऐसे वैसे आपको बता रहा हूँ, अगर आपको खाली रखना है तो रख लीजिए आप। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ से आके स्टोरेज चेक करनी है, स्टोरेज खाली नहीं है तो उसको खाली कर लीजिए। देन उसके बाद डायरेक्टली आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में आना है। सेकंड ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, प्ले स्टोर में आने के बाद आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। यहाँ पर लिखना है जेड आर्चीवर, ये एप्लीकेशन है फर्स्ट, इस एप्लीकेशन को आपको download कर लेना है। मैंने इसको download करके रखा हुआ है। यहाँ से मैं आपको डायरेक्टली इसको ओपन करके दिखा देता हूँ आपको यहाँ पर कैसे उस गेम को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे मैं ओपन पर क्लिक करूँगा आपके सामने कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ऊपर यहाँ पर सर्च बार देखने को मिल रहा है, सर्च बार पर आपको क्लिक करना है। सर्च बार पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है ए पी के, ये ए पी के पर आपको क्लिक कर देना है। ए पी का, ए पी के पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको करना क्या है, जितने भी आपकी ए पी के होंगी हाँ आपके सामने आ जाएंगे, जितने भी आपकी गेम वगैरह होंगी आपके सामने उनके ए पी के आ जाएंगे। अब आपको करना क्या है, सपोज कर लीजिए फर्स्ट वाला है, ये है जो मेरा जो गेम है free fire, ये इंस्टॉल नहीं हो रही है, ये उसका ए पी के है। आपको करना क्या है, इस पर आ, गेम पर मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको यहाँ पर इस पर सिंगल टिक करना है। जैसे आप सिंगल टिक करेंगे आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन सबसे ऊपर देखने को मिल रहा है आपको, यहाँ पर इंस्टॉल आप कल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब आप यहाँ से अगर जेड आर्चीवर एप्लीकेशन से आने के बाद इंस्टॉल करेंगे तो आपकी जो गेम है हंड्रेड एंड वन परसेंट इंस्टॉल हो जाएगी, ठीक है। यहाँ से आपको बात ध्यान रखनी है, बट मैं ऐसे आपको समझा रहा हूँ, मेरे पास यहाँ पर अभी ए पी के नहीं है, मेरे दूसरे मोबाइल में था तो वो अभी बंद है, तो मैं आपको जस्ट ऐसे समझा रहा हूँ। आपको ये काम कर लेना है यहाँ से आने के बाद, बस आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इंस्टॉल करने में गेम को। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye.